हेलो साथियों, नमस्कार, स्वागत है आपका ever exam पे। सभी एक बार बता देंगे कैसे है और क्या खुशखबरी दी है। खुशखबरी तो पहले ही आ गई थी स्टूडेंटों के लिए, पर अभी मार्कशीट आ चुकी है, जिनका नहीं हुआ या जिनका हो गया उससे क्या पता चलने वाला है कि भाई आपने कितना करके आए थे, कितना नहीं करके आए। यूपी पीसीएस 21 वाली मार्कशीट आ चुकी है, वो आज सारी एक साथ आपको दिखाएंगे और कट ऑफ भी दिखाएंगे, आखिर कितने नंबरों पर डीएसपी एसडीएम बनते हैं। उससे पहले एक छोटा सा कोट आपके लिए बहुत शानदार आपको ऊर्जा देगा और आपको मोटिवेटेड बनाने का काम करेगा। आए हो निभाने जब किरदार जमीन पर, आए हो निभाने जब किरदार जमीन पर, कुछ ऐसा कर दो कि जमाना मिसाल दे। तो साथ ही इसी के साथ आज देख लो ये कुछ मार्कशीट है। देखो ये एसडीएम थे, रैंक 8 आई है इनकी। कितनी आई है? रैंक 8 आई है। और ये देख लो एसडीएम की इनको पोस्ट मिली थी, है ना, और 8 इनकी रैंक आई है। इनका ऑप्शनल विषय क्या था? ज्योग्राफी था। अब की बार ज्योग्राफी में बहुत अच्छे रिजल्ट आए हैं, एक अनएक्सपेक्टेड रिजल्ट आए हैं, मार्क्स भी बहुत अच्छे मिले हैं इस बार ज्योग्राफी के पेपर में जो ऑप्शनल होता था। अगर, अब अगर इनकी 8 रैंक है तो आप देखेंगे इनके कितने मार्क्स है ऑप्शनल में, 125 और 116 थे दूसरे पेपर में। जबकि सारे पेपरों में एवरेज मार्क्स हैं, कोई ज़्यादा मार्क्स इनके नहीं आए हैं, फिर भी 8वीं रैंक इनकी आई है। ये देखो हिंदी के पेपर में 101 और एसए के पेपर में मात्र 87, 110 आए हैं जीएस 1 में, 113 2 में, 106 3 में और जीएस 4 में 102 आए हैं। तो पता है यूपीपीसीएस क्या कहता है, ज्यादा मार्क्स मत लाओ, पर अभी तो ऑप्शनल ने खेल खेल रखा है और इसका तो खेला हो रहा है, है ना। तो आप एक बार बताएंगे अभी यूपीपीसीएस में क्या आयोग ने शासन को एक लेटर लिखा था यूपीपीसीएस से ऑप्शनल हटाने के लिए, तो आप भी हमारे कमेंट्स में लिख देंगे कि क्या आप ऑप्शनल के साथ जाते हैं या ऑप्शनल हटवाना चाहते हैं। हम क्या करेंगे, उसमें मेल भेजेंगे अपनी तरफ से, कुछ स्टूडेंटों को जोड़ेंगे। अगर आप हटवाना चाहते हैं तो हम आयोग को मेल भेज के इसकी कोशिश कर सकते हैं, और अगर आपका रिस्पॉन्स आया नहीं हटवाना तो फिर तो जैसा चल रहा है वैसा ठीक है ही। इनका नाम क्या था? इनका नाम था विवेक कुमार सिंह और 8वीं इनकी रैंक थी और इनको क्या मिला था? एसडीएम। ऐसे ही सारी मार्कशीट है। और देखो इंटरव्यू क्या बहुत महत्वपूर्ण होता है यूपी पीसीएस के लिए। यूपी पीसीएस के इंटरव्यू में फैक्चुअल क्वेश्चन जहाँ ज़्यादा पूछे जाते हैं, तो इसलिए यहाँ पे इंटरव्यू का महत्व अपने आप में ही बढ़ जाता है। 60 नंबर थे, रैंक तभी ले आए 60 के ऊपर, 100 में से 60 नंबर लाने यूपी पीसीएस में एक अलग ही अपने आप में वैल्यू रखते हैं।
ये कुछ और हैं, ये संध्या सिंह, ये इनकी बहन ही है। कौन है इनकी? इनकी सिस्टर ही है, दोनों सिस्टर ब्रदर ने एक साथ ही निकाला। संध्या सिंह, इनको भी एसडीएम मिला है और इनकी भी रैंक अच्छी खासी आई है। लड़कियों में तो टॉप रैंक इनकी आई है। और ऑप्शनल विषय इनका पॉलिटिकल साइंस था। पॉलिटिकल साइंस क्या था इनका? ऑप्शनल विषय था, जिसको पीएसआईआर भी कह देते हैं। पीएसआईआर इनका ऑप्शनल था और देखो 107 इनके ऑप्शनल में यहाँ पे आए हैं और 123 इनके ऑप्शनल में सेकंड में आए हैं। बाकी सारों में साथ ही देखो इनके एवरेज मार्क्स हैं, तो आपने अगर आपने 22 का दिया है, अच्छा गया है तो भी घबराना नहीं है। और अगर जब 23 का पेपर देने जाएंगे प्री निकालने के बाद, इन मार्कशीटों की एनालिसिस आपको बहुत ज़रूरी है कि मुझे कहाँ मेंटेन करके चलना है और कहाँ पे नंबर गेन करने हैं। अगर आप इस तरह से स्ट्रेटेजिकली चलोगे तो एक अलग ही लेवल पे आप अपने आप को पाओगे और कुछ भी पढ़ोगे तो आप कहीं ना कहीं डिमोरल हो जाओगे। ये देखो नंबर इनके मैंने आगे लिख दिए हैं, अगर आपको नहीं दिख रहा। हिंदी में 101 नंबर थे, एसए में 87 थे, जनरल स्टडी वन में 112, जनरल स्टडी टू में 106, थ्री में 107 और जनरल स्टडी फोर में 101 नंबर थे। तो हिंदी का भी अलग ही महत्व है यूपी पीसीएस के मेंस के एग्जाम में, ये भी आपको नोट कर लेना है। और देखो इनके कितने अच्छे मार्क्स आए हैं इंटरव्यू के अंदर, 67 मार्क्स आने अपने आप में ही एक अलग है। यूपी पीसीएस का इंटरव्यू अधिकतर फैक्चुअल क्वेश्चंस पे होता है और वहां पे 67 मार्क्स लाने बहुत बड़ी उपलब्धि मानी जाती है। आ जाओ, ये कुछ है, ये और कुछ मार्कशीट है, ये भी ज्योग्राफी की मार्कशीट है। इनका भी विषय ज्योग्राफी था, पर ये कहीं ना कहीं इनके नंबर कम रह गए और ये क्या इंटरव्यू के लिए इनका कॉल नहीं आया। वो क्यों नहीं आया? सबसे बड़ा महत्वपूर्ण सवाल तो यही है सर, इनकी ऐसी किस विषय में कमी रही जो इनका इंटरव्यू कॉल नहीं आया। तो ये देखो ऑप्शनल का खेला है सब, और किसी का भी खेला नहीं है। इनके ऑप्शनल में इतने कम मार्क्स थे कि इनको इंटरव्यू का कॉल नहीं आया। अगर हम प्रीवियस वाले कैंडिडेट से इनके मैच करें तो करीबन 30 नंबर तो इसमें कम है और करीबन 35 नंबर इसमें कम है। तो एक तरह से पैंसठ नंबर कम होना मतलब इनको इंटरव्यू कॉल नहीं आना इनके लिए साबित हो गया। तो अपने आप में ऑप्शनल अभी यूपी पीसीएस में बहुत अच्छा रोल प्ले करने लगा है, पर अभी आप थोड़ा सा धैर्य बनाएं, ऑप्शनल को बेशक ना भी पढ़ें, क्योंकि शासन से कुछ आदेश मिले हैं यूपी पीसीएस को और वो उन संशोधन को करने में लगा हुआ है। अब आगे देख लेते हैं, ये कुछ मार्कशीट हैं, ये हिंदी लिटरेचर की है। जो हिंदी वाले बच्चे हैं, हिंदी लिटरेचर वाले, वो इस मार्कशीट को अच्छे से देखें। इनके भी क्या ऑप्शनल में अच्छे मार्क्स ना होने की वजह से इनका भी इंटरव्यू कॉल नहीं आया। इस वीडियो का मकसद बिल्कुल भी ये नहीं है कि आपको ये मार्कशीट दिखा के कुछ वैसा बोला जाए कि देख लो मार्कशीट कैसी होती है, आपको ये बताना है आपकी स्ट्रेटजी क्या रहनी चाहिए। अगर आपकी स्ट्रेटजी ठीक है मेंस को लेके तो आप इसको क्वालिफाई बड़े आसानी से कर जाते हैं। अब देख लो इन्होंने ऑप्शनल पे ध्यान नहीं दिया और इन्हें यहीं पे बाहर होना पड़ा। इनका इंटरव्यू कॉल मात्र मैं आपको बता रहा हूं 10 या 12 नंबर से इंटरव्यू कॉल रह गया होगा और इनको सिलेक्शन से बाहर कर दिया। जबकि अगर हिंदी में देखो अच्छे मार्क्स हैं, जो नॉर्मल एवरेज स्टूडेंट के आ रहे हैं वही 102 इनके हिंदी में मार्क्स हैं। तो आपको ये मार्कशीट सारी देख लेनी है। ये फिर पीएसआईआर की आ गई, ये पीएसआईआर ऑप्शनल था और इनके भी ऑप्शनल में यहाँ पे मार्क्स नहीं थे तो इनका भार होना बन गया। जबकि इनके मार्क्स देखो कितने अच्छे हैं, जनरल स्टडी थ्री में 115 मार्क्स हैं, जो अपने आप में कहीं ना कहीं क्या रखते हैं, बहुत महत्वता रखते हैं। 115 मार्क्स लाने आउट ऑफ 200, कितने में से, 200 में से। और देख लो फिर भी क्या नहीं, इनका इंटरव्यू कॉल नहीं आया। तो अगर इनका ऑप्शनल अच्छा होता, ऑप्शनल में ज़्यादा नहीं, अगर ये 30 नंबर और ले आते ना तो ये इंटरव्यू कॉल आ जाता और शायद कहीं ना कहीं सेलेक्ट हो जाते, चाहे वो नायब तहसीलदार हो या और छोटी कोई भी रैंक पे ये सेलेक्ट हो सकते थे। यहाँ पे ऑप्शनल ने यूपी पीसीएस में बहुत बड़ा रोल प्ले करा है, 21 में भी 20 में भी बहुत अच्छा रोल प्ले करा था। तो इन चीज़ों को आपको ध्यान देना है अपने ऑप्शनल को, पर अभी आप होल्ड रखो, ऑप्शनल को अभी नहीं पढ़ना, क्योंकि ऑप्शनल को तब पढ़ना है तब जब शासन से बिल्कुल मतलब आयोग से आदेश आ जाए कि हाँ हम ऑप्शनल कंटिन्यू रखेंगे। अब भी पंद्रह दिन मत पढ़ना, उसके बाद आप बेशक से पढ़ने लग जाना। ये कुछ और मार्कशीट देख लो, एक जे मार्कशीट है, ये भी देख लो, बहुत मार्कशीट है, आप देख सकते हो। और जिनका भी इंटरव्यू कॉल नहीं आया वो तो सारे ऑप्शनल की वजह से ही है। देखो सोशियोलॉजी का इनका विषय था, यहाँ पे नंबर नहीं लाए तो इंटरव्यू कॉल नहीं आया। बाकी जगह ठीक ठाक मार्क्स हैं, जितने एवरेज स्टूडेंट के आते हैं उतने मार्क्स सभी जगह हैं, पर इंटरव्यू कॉल ना आना ऑप्शनल का कहीं ना कहीं कमजोर होना। अब यही कह सकते हैं कि जो हमारे पुराने साथी हैं, पुराने यूपीपीसीएस तैयारी करने वाले हैं, वो कहीं ना कहीं यहाँ पे मार खा रहे हैं और यूपीएससी का बच्चा कहीं ना कहीं यूपीपीसीएस में भी अब जंप करके सिलेक्शन ले रहा है। ये देख लो कुछ और मार्कशीट है, पीएसआईआर की है, ये जूलॉजी की मार्कशीट है। किसकी साथी? जूलॉजी विषय। अब जूलॉजी विषय ऐसा है कि बहुत डिटेल विषय है, बहुत कम लोग लेते हैं, तो इनके तो सभी में कम मार्क्स हैं और ऑप्शनल में तो होने ही है जब सभी में है, तो इसलिए इनका भी कॉल इंटरव्यू नहीं आया।
ये कुछ और मार्कशीटें फिलोसफी की है, है ना, बहुत अच्छा सब्जेक्ट है फिलोसफी, अगर आप पढ़ो तो बहुत ही शानदार हो जाता है। पर इंटरव्यू इसलिए नहीं आया और सिलेक्शन इसलिए नहीं हुआ क्योंकि वन में कम मार्क्स थे, सेकंड में तो फिर भी एवरेज मार्क्स थे। फिर यहाँ पे भी इनके एवरेज मार्क्स हैं, बताओ 49 मार्क्स तो इनके कुल किस में है, जनरल स्टडी टू में, तो इंटरव्यू कॉल तो नहीं आता बिल्कुल भी, क्योंकि किसी भी विषय में आप 10 या 5 नंबर कम ला रहे हैं एवरेज स्टूडेंट से, तो कहीं ना कहीं आप क्या बाहर हो जाते हैं, बिल्कुल के बिल्कुल कट ऑफ से कहीं भी आपको उसमें स्थान नहीं मिलता। ये बोटनी विषय है, जूलॉजी भी देखा था, और 2021 का तो बोटनी का मैं बताऊं, हमारा भी ऑप्शनल था जिसमें लो ऑप्शनल था। बोटनी का पेपर देके एक बच्चा निकला, इतना मोटा पेपर था करीबन 20-22 पेजों का, और भाई वो देख के पेपर ऐसा लगा भाई क्या बनाया है इसने पेपर, पता नहीं कहाँ से सवाल तो पूछे थे। पर देखो इनके अच्छे विषय में ऑप्शनल में दूसरे में बहुत अच्छे नंबर हैं, पर इंटरव्यू कॉल ना आना, इनके यहाँ पे बहुत कम मार्क्स हैं जो कि किसी के भी नहीं होते, 78, 81 इतने मार्क्स तो बहुत कम हो जाते हैं। अगर आपको सिलेक्शन लेना है 90 प्लस तो यहाँ पे रखने हैं, और ऑप्शनल अगर रहता है तो 110 ऑप्शनल में प्लस रखो, आपका सिलेक्शन डीएम, एसडीएम का या डीएसपी का कोई भी पोस्ट आपको मिलेगी पक्का के पक्का। ये केमिस्ट्री है, ये केमिस्ट्री विशेष है जो साइंस बैकग्राउंड के बच्चे अक्सर लेते हैं। अच्छे ऑप्शनल में बहुत अच्छे मार्क्स हैं, 118 और 124, और देख लो इसी ऑप्शनल में अच्छे मार्क्स की वजह से 814 नंबर बने और इंटरव्यू का कॉल आया कितना, 061 इनके इंटरव्यू मिले और ये सेलेक्ट हो गए। क्या हो गए, ये सेलेक्ट हो गए, ये सेलेक्टेड कैंडिडेट है जिनकी रैंक शायद 200 या 250 है, तो ये यहाँ पे सेलेक्ट हो गए थे। अब मैंने इस वीडियो का मकसद यही है आपको बताना कि ऑप्शनल अभी भी यूपीपीसीएस में बहुत अच्छा रोल प्ले कर रहा है। अगर 23 के अंदर भी ऑप्शनल रहता है तो आपको बहुत मजबूती से ऑप्शनल को तैयार करो, इतना मजबूती से कि अगर 200 में से आपके करीबन करीबन 110 प्लस तो होने ही चाहिए किसी भी हालत में, अगर आपको सिलेक्शन लेना है। अब ये हो जाता है हिस्ट्री ऑप्शनल, बहुत वास्ट सिलेबस होता है तो इसलिए इनके इनके ऑप्शनल में कम थे और that's why ये भी सेलेक्ट यहाँ पर नहीं हो पाए। इनके तो और भी जगह कम थे, 061 जनरल स्टडी 3 में इनके कुल मार्क्स थे। एक ये आ जाते हैं हिस्ट्री के, ये सेलेक्टेड है, है ना, ये हिस्ट्री के आ जाते हैं, ये सेलेक्टेड है, मतलब रिटर्न के लिए इनको इंटरव्यू के लिए कॉल आया, बट इंटरव्यू की वजह ये फाइनल सेलेक्टेड नहीं हुए। फाइनल सेलेक्ट नहीं हुए क्योंकि ओवरऑल इनके नंबर बहुत कम थे और इंटरव्यू में भी मात्र छप्पन ही नंबर इनको मिले, जो कि ठीक ठाक है, पर ये फाइनली सेलेक्ट नहीं हुए थे। हिस्ट्री में देखो 100 115 लाए हैं तभी इंटरव्यू कॉल आया, और यहाँ पे तो एवरेज भी लाए हैं ना, तब भी इन्हें कोई दिक्कत नहीं आई। ये एक और मार्कशीट है, ये ज्योग्राफी की है, ये भी देख लो किसकी ज्योग्राफी की मार्कशीट है। यहाँ पे ज्योग्राफी में 93 मार्क्स है इनके ऑप्शनल में 200 में से, और 108 यहाँ पे हैं। 200 में से ये सारे मार्क्स होते हैं यूपीपीसीएस में, जबकि हिंदी और एसए में डेढ़ डेढ़ सौ के नंबर में से नंबर मिलते हैं। तो ये देख लो, इनका भी सिलेक्शन नहीं हुआ था। अब हिस्ट्री के कुछ और मार्कशीट हैं, मार्कशीट तो बहुत सारी है, मार्कशीट तो बहुत सारी है, पर सिलेक्शन क्या कुछ ही लोगों के होते हैं, इसलिए मार्कशीट का दिखाने का मतलब है ये बच्चे मेंस दे के आते हैं, बहुत पढ़ते भी हैं, पर आप इनके ऑप्शनल को लेके एनालिसिस करो कि आखिर कहाँ कमी रहती है और कहाँ पे हमें नंबर बढ़ाने हैं। तो ये आप देख लेना, आपको हम लिंक डाल देंगे, वहाँ से पीडीएफ डाउनलोड कर लेना। ये सारी की सारी पीडीएफ आपको वहाँ पे मिल जाएंगी मार्कशीट की। आप इन्हें अच्छे से देखना और इवेल्युएट करना कि आखिर कहाँ गलती रहती है एक बच्चे से जब वो पेपर देता है। ये सोशियोलॉजी हो गया, ये भी अच्छा विषय है, हिस्ट्री की काफ़ी कॉपी है और हिस्ट्री और ज्योग्राफी के बच्चे इस बार अच्छे खासे सेलेक्ट हुए हैं, बहुत अच्छा रिजल्ट ज्योग्राफी का आया है इस बार। तो अगर आपका ऑप्शनल ज्योग्राफी है, अपने आप को मजबूत बना के रखो, आप कहीं ना कहीं सेलेक्ट हो जाने हैं। चलिए ये कुछ और मार्कशीट हैं, सारी पीडीएफ डलवा देंगे, आप देख लेना इनको। ये देखो ऑप्शनल में जहां केमिस्ट्री है 118, 124, तो सिलेक्शन कहीं ना कहीं हो ही जाना है। चलो आओ देख लेते हैं, कुछ अपनी ऑफिशियल साइट से देख लेते हैं कि इनकी कट ऑफ कितनी गई है जिसपे एसडीएम या डीएसपी बनते हैं। आओ देख लेते हैं यूपीपीसीएस की ऑफिशियल साइट पे जाके देखते हैं कि कितने कितने कट ऑफ आई है। Marksheet and marksheet and cut off. तो ये यहाँ से क्या नोटिस में जाते हैं, हम नोटिस में चलते हैं, नोटिस में आओ इसकी OFFICIAL CUT OFF देख लेते हैं कि OFFICIAL CUT OFF इसकी क्या गई है। ये 2021 का पेपर है, आप देख लो यहाँ पे लिखा हुआ है 2021। अगर हम देखें जो कह देते हैं हम क्या एसडीएम उप जिला अधिकारी, अपने आप में एक भोकाल है, अपने आप में पोस्ट ही भोकाल है। एसडीएम के बाद डीएम के बाद एसडीएम ही आते हैं। तो अगर यूआर की देखें तो अपर सबसे ज्यादा टॉपर क्या कितने पे बना है, 1976 पे क्या टॉपर बना है, और सबसे कम मतलब नीचे जो बना है लास्ट जो एसडीएम सेलेक्ट हुआ है वो लास्ट सेलेक्ट हुआ है आठ सौ अट्ठानवे नंबर पर, और टॉप जो था नौ सौ छिहत्तर उसके नंबर थे। एक एक नंबर पे मारामारी होती है। अन्य पिछड़ा वर्ग की देखें तो आठ सौ पे क्या है, टॉपर है। और जबकि अगर देखेंगे 879 कितना इस पे लास्ट सेलेक्टेड है ओबीसी में। अगर आप इसका डिफरेंस देखें तो बहुत कम मार्जिन आता है, करीबन करीबन 17 मार्क्स का कुल। 17 मार्क्स के अंदर सारा खेला हो गया, केवल 17 मार्क्स के अंदर सारा खेला है। टॉपर के इतने नंबर हैं और जबकि लास्ट सेलेक्टेड बच्चे के इतने नंबर हैं, मात्र 17 नंबर के अंदर सारी लिस्ट बन गई। आप देख लो कितना क्या, कितना गला काट कंपटीशन मेंस के अंदर होता है। अगर हम वहीं देखें दिव्यांग की 774 अच्छी खासी कट ऑफ है और 774 ही लोएस्ट है। अनुसूचित जाति की देखें तो टॉप पे है 905 और 851 सबसे कम है। देखो ये अनुसूचित जाति की है और इसमें देख लो टॉप पे 905 नंबर लाने वाला सबसे ज्यादा टॉपर इसमें बना था। वहीं अगर हम डीएसपी की देखें, डीएसपी की देखें, डिप्टी एसपी की, तो जो अनारक्षित है जनरल की कट ऑफ कितनी है 894 और लास्ट का जो बच्चा सेलेक्टेड था जनरल में यूआर के अंदर वो डबल एट उसका क्या मार्क्स आए थे, 888 उसके मार्क्स आए थे। ये सारा किस किस को जोड़ के है, इंटरव्यू, इंटरव्यू को जोड़ के और मेंस के नंबर को जोड़ के ये कट ऑफ दिखाई गई है। तो ये देख लेना आप, कट ऑफ आपको दिख रही होगी बहुत अच्छे से। अगर जिस बच्चे को नहीं दिख रही तो ये लो और देख लो, यहां से आपको दिख जाएगी कि पुलिस अधीक्षक डिप्टी एसपी की कितनी कट ऑफ बनी हुई है, है ना। चलो फिर अब आगे देख लेते हैं कुछ और कट ऑफ देख, मतलब अगले पोस्टों की देख लेते हैं। ये क्या है, सहायक संभागीय परिवहन अधिकारी है, बहुत अच्छी पोस्ट होती है ये भी, इसे कहते हैं बहुत पैसा इस पोस्ट में है। ये भी कितने 897 पे मिली है और 897 पर ही लास्ट, मतलब कम के भी इतने हैं और टॉपर के भी इतने हैं। देख रहे हो कंपटीशन देखो, और ये सारा खेल हुआ है प्रीफ्रेंस की वजह से। किसकी प्रीफ्रेंस जो लोगों ने दी होगी उसकी वजह से ये सारा खेल हुआ है, जो same to same cut off रही है। अगर हम देखें एससी की कट ऑफ 834, 834, तो इनकी तो सेम ही सीट है, शायद इसमें 2 या 3 सीट थी इसलिए सेम की सेम कट ऑफ बनी है। अगर वहीं देखें खंड विकास अधिकारी बहुत अच्छी पोस्ट है, इसकी भी 888 पे 888 पे टॉपर और 872 पर क्या जो लास्ट सेलेक्टेड बच्चा है वो है। आप देखो कितना गला काट कंपटीशन है। यही तो कहते हैं कि आपको बहुत अच्छे से स्ट्रेटेजिकली चलना पड़ेगा। 844 टॉपर है तो 844 ही लास्ट सेलेक्टेड बच्चे के नंबर है। तो ये कुछ है मार्कशीट, आप देख लो। उपनिबंधक ये सब रजिस्ट्रार होता है, इसकी देख लो सब रजिस्ट्रार की बहुत अच्छी पोस्ट होती है, अपने आप में बहुत महत्वपूर्ण होती है और बहुत ही नामी गिरामी पोस्ट होती है। टॉप कितने पे? आठ पे और लास्ट 828 पे है। और अन्य पिछड़ा वर्ग में देखें तो 823 पे टॉप और लास्ट देखें 774 पे लास्ट बच्चा आ जाता है। कम गई है कट ऑफ, काफ़ी कम गई है, है ना, इसकी कट ऑफ भी काफ़ी कम गई है। ये सारी कट ऑफ आप देख लेना, इसकी पीडीएफ डलवा देंगे। बस आपको जो मैंने स्ट्रेटजी शुरू में बताई है कि आपको स्ट्रेटेजिकली चलना है, अगर ऑप्शनल है तो उस पर बहुत महत्वपूर्ण ध्यान देना है और सारे विषय को करीबन 90 प्लस लेके चलोगे तो कोई भी आपका फाइनल सिलेक्शन नहीं रोक सकता, कुछ ना कुछ आपको पोस्ट डेफिनेटली मिलेगी। ये सारी कट ऑफ लिस्ट है, आप यूपी पीसीएस की ऑफिशियल वेबसाइट पे जाके डाउनलोड करके इसे देख सकते हैं और पिछली वाली कट ऑफ से तुलना करें इसकी, तब एवेल्युएट करें कि आखिर कितनी कितने नंबर पे क्या सिलेक्शन होता है और आखिर इतना गला काट कंपटीशन क्यों कहा जाता है इसको, है ना। बहुत एकदम से ये देखो छोटे छोटे नंबरों पे क्या बहुत फाइट होती है। देखो अगर देखो नायब तहसीलदार की 886 पे तो टॉपर है इसके और 863 पे क्या इसका लास्ट बच्चा सेलेक्टेड है। तो देखो कंपटीशन तो किस लेवल का है, आपको भी उस लेवल की तैयारी करनी है। ये देख लो सारे, है ना, उपकारापाल की, प्रभादिक सहायक रसायन केमिस्ट्री वाले की, जिसने केमिस्ट्री ऑप्शनल था उसका अच्छे नंबर थे, मैंने दिखाया था, तो उसका तो सिलेक्शन हो गया होगा क्योंकि इतने अच्छे तो उसके मार्क्स ऑप्शनल में ही आ रहे थे, है ना। तो ये सारी मैंने आपको दिखाई आज कट ऑफ और ये सारी चीज़ें, तो इससे एनालिसिस यही निकलता है कि आपको ऑप्शनल अभी तो तैयार करना है, अगर हटता है तो फिर जीएस और फिर पैटर्न चेंज होगा, और जब भी कुछ चेंज होता है तो बदलाव कुछ ना किसी को जन्म देता है और किसी की मृत्यु का कारण होता है। तो आपको अभी धैर्य रखना है, 10-15 दिन ना भी ऑप्शनल पढ़ो तो कोई दिक्कत नहीं है, है ना। जैसे ही आयोग का नोटिस आता है देन तुरंत आप ऑप्शनल में पढ़ने लग जाइए और उसको मतलब ये कह दिए चाट जाओ ऑप्शनल को, उसी से सिलेक्शन हो रहे हैं, आपने देखा यहाँ पे होगा। और ever exam भी इसका जनवरी के 23 की जनवरी में यूपीपीसीएस के लिए हम फ्री मुखर्जी नगर की टॉप फैकल्टी के साथ स्टार्ट करेंगे, बिल्कुल फ्री यू यूट्यूब पे पढ़ाएंगे। आज तक ऐसी क्रांति शायद ही कोई लाया हो, और हम फ्री वो क्रांति जनवरी से स्टार्ट करेंगे। और बिल्कुल डिट्टो कैसा स्टार्ट करेंगे, पॉइंट टू पॉइंट जो पेपर के मकसद का हो, कुछ भी फालतू वहां पे नहीं होगा। आज के लिए विदा दीजिए, जय हिंद, वंदे मातरम। फिर मिलते हैं किसी क्लास में और जनवरी में यूपीपीसीएस के बैच के साथ मिलेंगे, मतलब फ्री बैच, कोई पैसे वाला नहीं, पेड वेड नहीं, फ्री यूट्यूब के अंदर मिलेंगे। तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।